पाठ का नाम है upbhoktavad ki Sanskriti. यहाँ पर इस पाठ से संबंधित हम पाठ का सारांश पढ़ेंगे, सारांश यानी कि समरी पढ़ेंगे, जिससे कि आपको चैप्टर जो है एक शॉर्ट फॉर्म में मिलेगा और उसकी जानकारी पूरी मिलेगी। फिर भी आपको लाइन टू लाइन एक्सप्लेनेशन जो है चैप्टर की जरूर पढ़नी चाहिए, समझ में आनी चाहिए, जिससे कि आपको हर एक बारीक जानकारी चैप्टर की हो। फिर भी हम यहाँ पर समझते हैं पाठ की समरी को, जिससे कि पाठ की एक संक्षिप्त जानकारी आपके पास जरूर हो। upbhoktavad ki Sanskriti निबंध में, निबंध ये एक निबंध है, जैसे साहित्य की, हिंदी साहित्य की और भी विधाएँ, हिंदी, जीवनी, संस्मरण, उपन्यास, वैसे ही निबंध भी जो है एक विधा है। upbhoktavad की जो संस्कृति है, इस निबंध में समाज की उस वास्तविकता, वास्तविकता यानी सच्चाई को हमारे सामने प्रस्तुत किया गया है, जिसके कारण हम वस्तुओं के गुण दोष पर विचार किए बिना उन्हें खरीदे जा रहे हैं। यानी इस पाठ के माध्यम से लेखक के ने ये बताने की कोशिश की है, इसके, इसमें इस विषय को लेकर वो सामने आए, उस वास्तविकता को सामने वो लेकर आते हैं, जिसमें वो ये बताते हैं कि हम वस्तुओं के बिना गुण दोष को पहचाने ही उनको खरीद लेते हैं। आज हम वस्तुओं को विज्ञापित गुणों से भ्रमित होकर तथा उनकी चमक दमक देखकर खरीदते हैं। विज्ञापित गुणों से भ्रमित होकर यानी कि जो एड्स आते हैं, आपने देखा होगा, आप यूट्यूब यूज़ करते होंगे तो उसमें आपको एड्स दिखते होंगे, टीवी देख रहे हैं उसमें एड्स आ रहे हैं, आपको कितना अच्छा उस पर प्रेजेंटेशन दिया जा रहा है, आप उससे ज़्यादा, उससे जो है उससे अट्रैक्ट हो जाते हैं, आपको वो चीज़ खरीदनी है, अब आपको ऐसा लगता है। इसी को कहते हैं विज्ञापित, यानी ऐड किए हुए गुणों, ऐड के माध्यम से जो गुण दिखाए जाते हैं उससे भ्रमित होकर उससे आप जो है उस जाल में फंस जाते हैं और आप एक्चुअल में उस चीज़ के गुण और दोषों के बारे में जानकारी नहीं ले पाते हैं। और ऐड में जो दिखाया गया कि इससे इतना चमत्कारी काम हो जाता है, जिसकी वजह से आप उसके जाल में फंसकर उनकी चमक दमक को देखकर उस चीज़ को खरीद लेते हैं। कई बार होता है बहुत सारी चीज़ें जो है ब्रांड वैल्यू, ब्रांड का नाम होने की वजह से लोग जो है उनको ले लेते हैं, लेकिन कई बार आप देखेंगे चीज़ें जो है ब्रांड से जो विदाउट ब्रांड की चीज़ें जो है वो ज़्यादा बेहतर निकलती हैं। नाम होने की वजह से, ब्रांड होने की वजह से नाम हो जाता है जब, तब व्यक्ति को ऐसा लगता है कि यहाँ पर आँख बंद करके पैसा खर्च करना जो है वाजिब हो जाता है और ब्रांड की चीज़ें ही जो है वैल्यूएबल होती हैं। पैसा एक बार खर्च कर दो, चीज़ें बहुत लंबी चलेंगी, जिसकी वजह से लोग उतना पैसा अपने कपड़ों पर, जूतों पर, मेकअप पर, ये एक ऐसी चीज़ें हैं जो आ, इतनी भी ज़्यादा ज़रूरी नहीं है जिस पर इतना ज़्यादा इन्वेस्ट किया जाए। तो व्यक्ति जितना अर्न करता है अपनी हार्ड अर्न मनी को ज़्यादा से ज़्यादा ब्रांड वैल्यू के चक्कर में, उसकी चमक दमक में भ्रमित होकर फंस कर खर्च कर देता है। आज संपन्न और अभिजात वर्ग द्वारा अपनाई जा रही इस जीवन शैली से प्रभावित होकर सामान्य मनुष्य उन्हें पाने का प्रयास करता है। यानी कि जो बहुत ज़्यादा पैसे वाले लोग हैं, जिनको संपन्न वर्ग कहा जाता है, अभिजात वर्ग कहा जाता है, उनके पास पैसा है, वो तो ब्रांड के पीछे भागेंगे, पैसा है उड़ाना है और खर्च करना है, किसी भी उनको आ, उसको काउंट नहीं करना, उनको बचा कर नहीं चलना, उनको सेविंग पर ध्यान नहीं देना है, वो चीज़ें खरीदेंगे। लोगों को वही लगता है आम मध्यम वर्ग या फिर आप थोड़ा भी उससे ऊपर नीचे हो रहे हैं तो डजेंट मैटर। अगर आपकी चीज़ों में आपकी जो चीज़ें हैं, आप जो पसंद करते हैं, आपकी इच्छा है कि मुझे भी एक बार उस चीज़ को देखना है, लेना है, लाइफ में एक बार एक्सपीरियंस करना है, तो आप इन्हीं संपन्न लोगों के द्वारा इन ब्रांड्स को यूज़ करने की वजह से उसके पीछे कितना पैसा लग रहा है, आप उसके पीछे जो है अपना हार्ड एंड मनी जो है यूज़ करते हैं, आप सेविंग यूज़ करते हैं, बच्चे पॉकेट मनी अपनी बचा के रखते हैं, इसके पीछे इतना जो है अपनी इच्छा को पूरी करने के लिए, क्योंकि दिखावा इस तरीके का है दुनिया में। आप देख सकते हैं, एक छोटा सा उदाहरण हम ले लेंगे, आईफोन के पीछे बच्चे भी कितना परेशान रहते हैं, उनको भले ही कितना ही मेहनत करना पड़ जाए उसके लिए वो पैसे ज़रूर अरेंज करते हैं, चाहे वो खुद अरेंज करें चाहे मम्मी पापा को मना लें। तो ये एक छोटा सा उदाहरण है इसका। लेखक जो है इसी उदाहरण को यहाँ पर एक्सप्लेन करते हुए नजर आएँगे। इसी उदाहरण का मतलब कहने का ये है कि ब्रांड और चीज़ों का जो आज फैशन किस चीज़ का चल रहा है उसके पीछे हर कोई एक दूसरे को देखकर भाग रहा है, जिसकी वजह से अपना हार्ड एंड मनी जो है वेस्ट कर रहा है। आगे बढ़ते हैं, यह upbhoktavad का प्रभाव है जिसके जिससे दिखावे की प्रवृत्ति हम पर हावी हो रही है। दिखावे की संस्कृति के फलस्वरूप सामाजिक विषमता और अशांति बढ़ रही है। सामाजिक विषमता, समाज में जो आप देखेंगे कि विषमता बढ़ रही है, सामाजिक विषमता आप देखेंगे कई वैल्यूज़ जो है हमारे ख़त्म होते जा रहे हैं इस चक्कर में। लोग दिखावे के चक्कर में अपने वैल्यूज़ भूलते जा रहे हैं और इससे अशांति बढ़ती जाएगी। आप देखेंगे चोरी डाक डाके क्यों होते हैं, इन्हीं वजह से, ये भी इसका एक रीज़न है, चोरी डाके भी इसी वजह से होते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें मैटर करती हैं इनके पीछे। दिखावे के कारण हर व्यक्ति के अंदर इच्छा पनप रही है कि उसको लेना है चाहे जैसे भी। अब हर व्यक्ति जो है चीज़ें लेके घूम रहा है और हर किसी के हाथ में अगर एक ब्रांड वैल्यू वाली चीज़ है तो चोरी डाके भी हो रहे हैं, बराबर उतने ही हो रहे हैं। तो हर चीज़ के साइड इफ़ेक्ट्स जो हैं नेगेटिव पॉजिटिव दोनों होते हैं। लेखक का मानना है कि upbhoktavad के प्रभाव स्वरूप धीरे धीरे हमारी जीवन शैली जो है बदल रही है। यही upbhoktavad का जो प्रभाव है, यानी कस्टमर्स को किस तरीके से चीज़ें खरीदने के लिए अट्रैक्ट करना और दिखावे की चीज़ों में फंसाकर कस्टमर्स को चीज़ चीज़ें लेने पर मजबूर कर देना और लोग जो है उनको ये इस दिखावे की दुनिया में फंसकर जो है उन चीज़ों को लेने के लिए भागते रहते हैं उसके पीछे। तो ये हो जाती है upbhoktavad का प्रभाव, जिसका जिसकी वजह से इस पाठ का नाम है upbhoktavad ki Sanskriti। संस्कृति यानी ये चल रहा है जो आजकल, तो इसको संस्कृति का नाम दिया गया है। तो upbhoktavad के प्रभाव स्वरूप धीरे धीरे हमारी जो जीवन शैली है वो बदल रही है।
एक नई जीवन शैली के साथ ही एक नया जीवन दर्शन, upbhoktavad का दर्शन अपना प्रभुत्व जमाता जा रहा है। यानी कि प्रभुत्व यानी वर्चस्व, यानी इसकी भी एक वैल्यू जो है आ, बढ़ती जा रही दिन पर दिन। upbhoktavad का जो दर्शन है, नया जीवन, लोगों को जी, का जीवन जीने का जो है एक नज़रिया और भी आ गया। चीज़ें लो, ब्रांड की लो, महँगी से महँगी लो। लोग आज ये फैशन में चल रहा है, आज ये मेकअप ब्रांड फैशन में चल रहा है, आजकल ये इक्विपमेंट जो है, अब ये एक व्लॉग बनाने वाले फैशन में ये कैमरे बहुत चल रहे हैं, ये लेना चाहिए। क्या है ये? upbhoktavad ki Sanskriti है। इसकी वजह से हमारी जीवन शैली भी बदल गई है। जीवन शैली कैसे बदल गई? लोग दिखावटी चीज़ों के पीछे भाग रहे हैं। पहले लोग जो अपनी ज़रूरतों के पीछे भागते थे, बहुत मेहनत करते थे, थोड़ा पैसा आता था, फिर उनको महीने का राशन किस तरीके से पूरा करना है, बच्चों की पढ़ाई कैसे पूरी करानी है, या फिर बच्चों के पास थोड़े पैसे हैं तो छोटी-छोटी चीज़ें, एक अच्छा पेन ले ले, महँगा पेन ले ले, उसी उतने में ही जो है वो खुश हो जाते। तो ये क्या है, जीवन शैली भी इससे प्रभावित हो रही है। चारों ओर उत्पादन बढ़ाने पर जोर जोर दिया जा रहा है। ये सब कुछ हमारे भोग और सुख के लिए है। आज उपभोग ही सुख बन गया है। उपभोग कितना हम अच्छी चीज़ों की आ, को यूज़ कर रहे हैं, कितना ज़्यादा जो है उपभोग कर रहे हैं, यही हमारा सुख बन गया है। उपभोग कितना बढ़ गया है हमारा, वही हमारा सुख मान रहे हैं। अगर मैं ये बोलूँ कि एक व्यक्ति जो है उसको यही सुख लग रहा है कि मैं महीने महीने में तीस दिन या फिर आप थोड़ा और कम कर लेते हैं बीस दिन, मैं बीस दिन पिज़्ज़ा खाता हूँ, तो ये उसका सुख बन गया है, ये उसका दिखावा बन गया है और यही हमारी जीवन शैली बन गई है। जाने अनजाने हमारा चरित्र भी प्रभावित हो रहा है इससे और हम उत्पाद के वशु वशीभूत होते जा रहे हैं, यानी हम उत्पादों के दिखावे के कारण उसके जाल में फंसते जा रहे हैं। लोगों के पास छोटी सी भी और उनकी इच्छा के अनुसार जो भी चीज़ आ गई है, आपने अच्छे ब्रांड वाले कपड़े पहन लिए, आपको दिखाना है लोगों को, इसके लिए आप पहन ओढ़ कर अच्छे से बन ठन कर बाहर निकलेंगे, दिखाएँगे लोगों को। आपने अच्छे ब्रांड का मेकअप ले लिया, आपने दिखाना है। लड़कों ने बाइक ले ली है अच्छे अच्छी महँगी, जैसा वो चाहते थे, जिस भी तरीके की महँगी बाइक है तो वो ले ली, उनको वो दिखाना है। मतलब कुछ भी है जो आपको लगता है कि ये ट्रेंड में है, ये चीज़ मैं लूँगा तो मेरी इच्छा पूरी हो जाएगी और मैं ये इसको शान से दिखा सकता हूँ लोगों में। तो हम क्या है, उत्पाद के वशीभूत हो रहे हैं, उसके जाल में फंस रहे हैं हम। आज बाजार में हर और विलासिता की सामग्रियाँ हमें लुभा रही हैं, यानी हमारी ज़रूरत की नहीं होती वो चीज़ें, लेकिन क्या होती हैं वो वो हमारी विलासिता, विलासिता यानी आप बेवजह की इच्छा पालते हैं दूसरों को देखकर, तो वो विलासिता है। दैनिक उपयोग में आने वाली वस्तुओं में टूथपेस्ट को ही ले लेते हैं। अब हम, अब लेखक जो है हमें दैनिक, दैनिक यानी हर दिन यूज़ में आने वाली जो चीज़ है उसमें से उन्होंने टूथपेस्ट को उठाया है और उसका उदाहरण लिया है। अभी अलग-अलग खूबियाँ बताकर उपभोक्ताओं को लुभाने पर तुले हैं। क्या आपके टूथपेस्ट में नमक है? आपने ये ऐड सबने ही सुना है, कितना अट्रैक्ट किया है और लोगों का ध्यान उस तरफ गया है।
और आप देखेंगे कि डबल कलर वाले आप देखेंगे आ, उसमें टूथपेस्ट आ रहे हैं। गुण क्या है उसमें इसका कुछ नहीं पता है, लेकिन वो देखने में कितना है और उसमें रिफ्रेशिंग पावर कितनी है, आपके दांतों को वो मजबूती देगा या नहीं, आपके दांतों को वो साफ़ कर रहा है अच्छे से या नहीं, इससे कोई लेना देना नहीं है, रिफ्रेशिंग पावर है उसमें। तो इस तरीके से चीज़ें जो है लुभाने वाली बनी हुई है। एक टूथपेस्ट दांतों को चमकाता है तो दूसरा दुर्गंध को हटाता है और तीसरा पूर्ण सुरक्षा देता है। किसी का मैजिक फॉर्मूला है तो कोई ऋषियों मुनियों द्वारा स्वीकृत है। पेस्ट के साथ ब्रश भी अच्छा होना चाहिए, माउथ वॉश भी चाहिए। इनकी सूची लंबी होने के साथ साथ इनका बिल भी बढ़ता जाएगा। आप देखते थे, देखते पहले के टाइम में लोग दातून करते थे, उससे उनके दांत सुरक्षित भी रहते थे। अभी आप जितनी महँगी चीज़ें ले रहे हैं उन महँगी चीज़ों के साथ और भी चीज़ें जुड़ी है कि आपने ये ली है तो अभी आपको ये भी लेना पड़ेगा। आपने एक अच्छा टूथपेस्ट लिया है तो आपको उसके साथ एक अच्छा ब्रश भी लेना पड़ेगा उस ब्रांड का। और आपने टूथपेस्ट और ब्रश लिया है, पेस्ट लिया है तो आपको ब्रश भी लेना पड़ेगा, फिर आपको माउथ वॉश भी लेना पड़ेगा। ये क्या है? ये upbhoktavad ki Sanskriti आपको फंसाया जा रहा है। आपने एक चीज़ ली, आपको ये भी लेना पड़ेगा, ये भी लेना पड़ेगा, ये ये भी लेना पड़ेगा। आप जब ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं, आप एक चीज़ सिलेक्ट करते हैं, आपको उसके साथ ये दिखाया जाता है कि इसके साथ एक ये लोगे, इसके साथ ये, तो इसके साथ ये, तीन चीज़ें आप लोगे तो आपको ये रेट बना दिया जाएगा और इससे आप फ़ायदे में रहोगे। आप लालच में आके इस चीज़ की ज़रूरत थी, ये भी और ये भी ले लेते हैं। ये क्या हो गया? upbhoktavad ki Sanskriti हो गई और आप उसके जाल में फंसते चले गए। लोग उन्हीं वस्तुओं को खरीदना पसंद करते हैं जिनका अधिका अधिक विज्ञापनों द्वारा प्रचार प्रसार किया जाता है। अब बहुत सारे जो है आप देखेंगे यूट्यूब को जब आप यूज़ करते हैं, ज़्यादातर व्लॉगर्स जो हैं आप देखेंगे और काम का कंटेंट बनाने वालों के पास वो ऐड नहीं है जितने व्लॉगर्स जो हैं कैमरा लेकर कुछ भी कैप्चर कर रहे हैं और बना रहे हैं, घर का हाल चाल दे रहे हैं, पोछा झाड़ू सब कुछ कर रहे हैं और उनके पास एक ब्रांड है जो चारों तरफ सबके पास घूम रहा है। लेकिन अगर आ, कोई जानकारी देने वाले चैनल है आपके पास, आप देखेंगे उन ब्रांड्स की कोई भी इधर उधर कोई चर्चा नहीं है। तो अधिकाधिक प्रचार प्रसार करवाया जा रहा है उनके माध्यम से, जिससे लोग उनमें फंसेंगे, क्योंकि सब डायरेक्ट इनडायरेक्ट वे में ज़्यादातर लोग ऐसे चैनल को देखते हैं। टीवीज़ वगैरह में लोग न्यूज़ तक, न्यूज़ तो हमें उस पर भी मिल जाती है, लेकिन टीवी उतना यूज़ में नहीं आ पाता है। क्यों? क्योंकि वो हमारे कंट्रोल में नहीं होता जो दिखाया जा रहा है। और इस तरीके से सोशल मीडिया का प्रभाव जो है, जिसकी वजह से एड्स जो हैं वो हम पर अपना प्रभाव डाल रहे हैं। तो एक ब्रांड जो है आप देखेंगे चारों तरफ घूम रहे हैं, हर किसी के पास एक ब्रांड है और वो उसको ऐड किए जा रहे हैं। ज़्यादा से ज़्यादा ऐड मतलब ये आजकल बहुत फैशन में है, बहुत ट्रेंड में है, ये चीज़ लेनी है। तो अधिकाधिक विज्ञापन हो गया, बहुत ज़्यादा विज्ञापन हो गया, हर व्लॉगर उसे दिखा रहा है, उस ब्रांड का को प्रमोट कर रहा है, तो लोगों के दिमाग में कहीं ना कहीं जाएगा ये ब्रांड आजकल बहुत चल रहा है, इसी को ले लेते हैं।
टूथब्रश या सौंदर्य प्रसाधन सभी विज्ञापन द्वारा अपनी गुणवत्ता को बताते हैं। आज बाजार में अनेक प्रकार के साबुन भी उपलब्ध हैं। ये शरीर को साफ करने के साथ साथ खुशबू लाने का भी काम करते हैं। कुछ साबुन तो गंगा जल से बने होने का भी दावा करते हैं। गंगा जल से बने होने का दावा, तो ये क्या है? प्रेजेंटेशन। कैसी प्रेजेंटेशन? इसमें झूठ फरेब सब कुछ शामिल है और इसका एक मकसद है, ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर को अपनी ओर आकर्षित करना। जो शरीर और मन दोनों को पवित्र रखने की बात करते हैं। लोग पहले हरिद्वार जाते हैं और हरिद्वार जाकर गंगा नदी में स्नान करके सोचते हैं कि पाप धुल गए। अब साबुन आ रहे हैं जिसमें गंगा जल है, जिससे आप शरीर और मन दोनों को पवित्र कर सकते हैं। आज एक नहीं अनेक तरह के परफ्यूम बाजार में उपलब्ध है जो शरीर को तरोताज़ा रखते हैं। सौंदर्य प्रसाधनों की ऐसी होड़ लगी है कि संभ्रांत महिलाओं की ड्रेसिंग टेबल पर तीस चालीस हजार की सामग्री एकत्र हो जाती है, जिसको बताने के, एक्सप्लेन करने की तो ज़रूरत ही नहीं है। कितने आप सोशल मीडिया पे इससे संबंधित आप कुछ भी देख लीजिए, आप वीडियोस देख लीजिए, आप मेकअप के से संबंधित, ब्राइड से संबंधित आप देख सकते हैं कितनी वीडियोस चलती हैं सोशल मीडियाज़ पर, कितनी चर्चा है, कितना ही ज़्यादा इस पर इन्वेस्ट किया जा रहा है। इस मामले में पुरुष भी पीछे नहीं है। उन पहले उनका काम साबुन और तेल से चल जाता था, अब तो इन सूची में दर्जन दो दर, दर्जन जो चीज़ें हैं और भी जुड़ गई हैं। यानी पुरुष जो है, पहले क्या होता था, सिर्फ शेविंग की है, नहाया धोया और बाल कंघी किए, उसके बाद वो रेडी हैं। लेकिन अब पुरुष भी पीछे नहीं है, उनसे संबंधित भी बहुत कुछ मेकअप से रिलेटेड चीज़ें मिलने लगी हैं, लोग यूज़ भी कर रहे हैं। पुरुषों की जो सुंदरता है बढ़ाने वाले अलग उत्पाद आ गए हैं, जगह जगह डिजाइन के कपड़े बनाने वाले बुटीक खुल गए हैं। समय देखने के लिए 500 की घड़ी पर्याप्त है, पर आज शान दिखाने के लिए लाख डेढ़ लाख की घड़ियां भी खरीदी जाती हैं। आज यह सब आवश्यकता पूरी करने के साधन होने के बजाय प्रतिष्ठा, आपके पास कितना पैसा, आप कितनी चीज़ें, बेहतरीन चीज़ें खरीद सकते हैं और कितना दिखावा दिख, कर सकते हैं, वो बढ़ गया है। ये दिखाने के साधन बन गए। महंगे म्यूजिक सिस्टम, कंप्यूटर खरीद कर लोग अपने घर की शान बढ़ाते हैं, भले वे उनका उपयोग करें या ना करें, लोग दिखावे के लिए सब खरीद लेते हैं। आज खाने के लिए पाँच सितारा होटल यानी फाइव स्टार होटल, इलाज के लिए पाँच सितारा अस्पताल, फाइव स्टार हॉस्पिटल्स और बच्चों की शिक्षा के लिए पाँच सितारा पब्लिक स्कूल भी हो गए हैं। अब तो अमेर अब अब आप स्कूल की चर्चा के विषय में भी जानते हैं किस तरीके से आ, आप यूकेजी एलकेजी में बच्चों के एडमिशन कराने के लिए किस तरीके की होड़ मची है, कितना बड़ा स्कूल है, कितना ज़्यादा उसमें फीस है और उसमें ऐसी होड़ लगी है जिस तरीके से डीयू में ग्रेजुएशन में बच्चों को एडमिशन लेने के लिए होड़ करनी पड़ती है। अब तो अमेरिका जैसे पाश्चात्य देशों में लोग शानदार जगहों पर शानदार ढंग से अपने अंतिम संस्कार के लिए एडवांस बुकिंग भी करने लगे हैं। वास्तव में ये सब बातें उपभोक्तावादी समाज का एक नमूना भर प्रस्तुत करती हैं, जिन्हें जन सामान्य भी अपनाने के लिए व्याकुल एवं आतुर हो रहा है। यहाँ पर upbhoktavad ki Sanskriti है कितने पैर पसार रही है, इसका उदाहरण अमेरिका के माध्यम से एक उदाहरण का दिया गया कि यहाँ पर लोग अंतिम संस्कार के लिए भी एडवांस बुकिंग करते हैं।
और ये upbhoktavad समाज का सिर्फ एक छोटा सा उदाहरण है और जन सामान्य जो है इसे अपनाने के लिए बहुत ही बेचैन रहती है कि हम भी ऐसा करें, हम भी। वहाँ देखिए आप कैसा होता है, कैसा समाज है, कैसे लोग हैं, कितना बढ़िया जीते हैं। आप देखते ही उदाहरण देखते ही होंगे रिश्तेदारों में, अगर कोई भी अमेरिका वगैरह में है तो फिर वो उदाहरण आते ही आते हैं, पक्की बात है। देखिए वहाँ पे किस तरीके की जीवन शैली है, कितना अच्छा है, कितना ऐसा है, हमारे यहाँ नहीं होता, हमें भी करना चाहिए। तो ये सब upbhoktavad ki Sanskriti है। ऐसे में उत्पादों की गुणवत्ता में ज़बरदस्त गिरावट आई है, यानी कि जितना ज़्यादा आप तक पहुँच बढ़ गई है एड्स की और दिखावे की, प्रेजेंटेशन की, उतनी ही चीज़ों की गुणवत्ता में कमी आ गई। यानी कि जितना दिखावा बढ़ गया है और यानी क्वालिटी जो है वो ख़त्म हो गई है, क्वांटिटी ऑफ दिखावा वो बढ़ती ही जा रही है। upbhoktavad के इसके अलावा जीवन मूल्य और सामाजिक मूल्यों में भी तेजी से कमी आई है। हाँ, दिखावे की प्रवृत्ति में ज़बरदस्त वृद्धि हुई है। ऑब्वियस सी बात है, आप हमारे समाज में देखेंगे किसी के पास कुछ अच्छा है, महँगा है और फिर ऐसा है जिसको सामने वाला व्यक्ति अफोर्ड नहीं कर सकता, सामने वाला व्यक्ति अपनी शान तो दिखाएगा ही दिखाएगा। तो इससे क्या होता है, हमारे मूल्यों में कमी आ गई। अगर हम सामने वाले को ये कमतर महसूस करा रहे हैं तो हमारे मूल्य के वैल्यूज़ जो है कितने कम हो गए। हम अगर किसी को भी किसी भी वे में जानबूझ के नहीं, पर अगर अपनी चीज़ें दिखाकर, महँगी चीज़ें दिखाकर किसी को भी नीचा कर रहे हैं या कमतर महसूस करा रहे हैं तो हमारे जीवन मूल्यों में बेहत बिल्कुल ही कमी आ गई है। सामाजिक मूल्यों में भी हमारे कमी आती है इस वजह से। और इस तरीके से दिखावे की प्रवृत्ति तो सभी जानते हैं किस तरीके से किस हद तक बढ़ गई है। upbhoktavad के प्रचार प्रसार का कारण जो है सामंती संस्कृति है। सामंती संस्कृति के जो तत्व है वो भारत में पहले भी रहे हैं, पर आज सामंत बदल गए हैं। हमारी सांस्कृतिक परंपराओं का अवमूल्यन यानी उसमें कमी, आस्थाओं का शरण हुआ है, यानी आस्था जो है वो भी कम हो गए हैं, उसमें भी कमी आई है। हम बौद्धिक दासता के शिकार होकर पश्चिमी संस्कृति का अंधानुकरण कर रहे हैं, यानी हम आँखें बंद करके पश्चिमी संस्कृति को अपनाते ही चले जा रहे हैं। क्या सही है क्या गलत है, हमें ये चीज़ें चेक करनी चाहिए, ऑब्जर्व करनी चाहिए। अच्छी है चीज़ें जो आगे बढ़ाते हैं हमें, उन्हें हमें अपनाना चाहिए, लेकिन हमारे जीवन मूल्यों को जो कम कर रहे हैं बिल्कुल भी हमें उसे नकार देना चाहिए। लेकिन ये सब चीज़ें क्यों बढ़ गई हैं? क्योंकि हमारी बौद्धिक दासता, यानी हम दास हो गए हैं, बौद्धिक दासता। कोई व्यक्ति जो है हमें अपने दिखावे में उलझा रहा है, फंसा रहा है, हम फंसते जा रहे हैं, उसके शिकार होते जा रहे हैं। और ये हमारी पश्चिमी संस्कृति को अपनाने का जो अंधा अनुकरण है, लोगों को चाहिए कि अमेरिका में लोग जैसा रह रहे हैं, जैसी जीवन शैली है वैसी हम भी हो जाए, तो उसके अंधा अनुकरण जो है, अंधानुकरण मतलब आँखें बंद करके अंधे होकर उसके पीछे चलना या फिर उसको बिना जांचे परखे अपनाना, उसको अंधा अनुकरण कहते हैं। अनुकरण मतलब उसकी नकल करना, अंधा मतलब बिना देखे समझे।
हमारी संस्कृति अस्मिता जो है उसकी कमज़ोर पड़ती जा रही है। जो हमारी सांस्कृतिक अस्मिता है, अस्मिता का मतलब होता है पहचान, जो हमारी सांस्कृतिक अस्मिता है उसकी पहचान कमज़ोर पड़ती जा रही है। हम दिग्भ्रमित, यानी कि हमें भ्रमित किया जा रहा है, हमें भटकाया जा रहा है, तो हम दिग्भ्रमित हो रहे हैं, हम भटक रहे हैं। समाज अन्य निर्देशित हो रहा है, यानी दूसरों के द्वारा निर्देशित राहों पर चल रहा है। ये आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि आपके घर के लोग, आपके परिवार के लोग आपको अच्छी राह दिखा रहे हैं, लेकिन आपको वो पसंद नहीं आ रही क्योंकि आप अभी उस चीज़ को समझ नहीं पा रहे। इसकी वजह से आपको उनके थॉट्स जो है गलत लगेंगे। बाहर के लोग जो कि आप पसंद करते हैं आपको वो राह दिखाएँगे तो वो आपको पसंद आएगी और इसकी वजह से आपको लगेगा मेरे घर वालों से ज़्यादा बाहर वाले मुझे समझते हैं। तो इसको कहते हैं दिग्भ्रमित होना और अन्य निर्देशित होना। तो यही चीज़ें हैं जो हमारे देश में भी हो रही है। हम अपनी संस्कृति को भूल रहे हैं, हम अपने मूल जो वैल्यूज़ हैं, मूल्य हैं, उनको ख़त्म कर रहे हैं, अंधा अनुकरण कर रहे हैं, बिना देखे समझे उसको फॉलो करते जा रहे हैं। विज्ञापन और प्रचार प्रसार की जो शक्तियाँ हैं हमें अपने वश में कर रही हैं। इस सांस्कृतिक फैलाव का परिणाम जो है गंभीर चिंता का विषय बन गया है। इससे हमारे संसाधनों का अपव्यय हो रहा है, यानी जो हमारे संसाधन है वो उसका ज़रूरत से ज़्यादा बेकार उपयोग हो रहा है, उसका अपव्यय हो रहा है, गलत उपयोग हो रहा है। जीवन की गुणवत्ता ना तो अंतर्राष्ट्रीय आलू के चिप्स और ना ही बहु विज्ञापित यानी बहुत सारे एड्स करवा के जो शीतल पेय से सुधरती है, यानी जो जीवन की गुणवत्ता है, हमारे जो जीवन है उसको, उसकी जो जीवन शैली है वो और भी ज़्यादा बेहतर किससे बनेगी? अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे आपके आलू के चिप्स और बहुविज्ञापित शीतल पेय से सुधरेगी? बिल्कुल भी नहीं। आधुनिक पिज़्ज़ा बर्गर अंततः कूड़ा खाद्य ही है। कहने का अर्थ है कि पिज़्ज़ा और बर्गर खाकर क्या हमारी सांस्कृतिक वैल्यू बढ़ेंगी, हमारा देश आगे बढ़ेगा? इन सबसे समाज में अमीर गरीब के बीच की दूरी बढ़ रही है, सामाजिक संस्कारों में कमी आ रही है, इससे हमारे आक्रोश और अशांति पनप रही है। विकास का विराट उद्देश्य नष्ट हो रहा है। विकास का जो विराट उद्देश्य है, यानी भारत को विकास करना है, अपने देश को विकास करना है। विकास करने के लिए हम बहुविज्ञापित चीज़ों के पीछे भागकर अपना पैसा बेकार करके हम विकास नहीं कर सकते हैं। ऐसी चीज़ें करनी पड़ेंगी जिससे देश पनप सके, विकास कर सके, आगे बढ़ सके। और ये जो विकास करने की राह है, इसका जो विराट उद्देश्य है, यानी जो एक बहुत बड़ा प्लान होना चाहिए, उद्देश्य होना चाहिए, पर्पस होना चाहिए बहुत बड़े लेवल का, वो खराब हो रहा है, नष्ट हो रहा है। मर्यादाएँ सारी टूट रही हैं तथा नैतिक मानदंड जो है कमजोर पड़ रहे हैं। यानी हमारे जो वैल्यूज़ हैं, नैतिक जो हमारे थॉट्स होते हैं वो हमारे ख़त्म हो रहे हैं, बेकार हो रहे हैं, कमजोर पड़ रहे हैं। मनुष्य व्यक्ति केंद्रित हो गया, यानी सेल्फ सेंटर्ड हो रहा है व्यक्ति। आप देखोगे शहरों में हर व्यक्ति सेल्फ सेंटर्ड हो रहा है, हर कोई यहाँ पर जो है आप देखेंगे सोसाइटी फ्लैट सिस्टम किस तरीके से बढ़ रहे हैं, लोग अपने अपने घरों में है, पहले के जैसा नहीं है, लोग सामाजिक नहीं है, इतना सोशल नहीं है। सोशल नेटवर्किंग साइट के जरिए लोग सोशल हैं।
One to one in front of them to each other वो सोशल नहीं हो रहे हैं। तो ये क्या है? मनुष्य व्यक्ति केंद्रित हो रहा है, स्वार्थ परमार्थ पर भारी पड़ रहा है। परमार्थ मतलब दूसरों का भला करना और स्वार्थ सिर्फ अपने पर अपना भला करने का सोचना। तो जो स्वार्थ है वो हावी हो रहा है किस पर? परमार्थ पर। भोग की आकांक्षाएं बढ़ती जा रही है। लोगों को कहे कि लाइफ एंजॉय करनी है, मुझे लाइफ एंजॉय करनी है, चाहे कुछ भी हो जाए, तो वो भोग बढ़ता जा रहा है। बिल्कुल करनी चाहिए, लेकिन हमारे वैल्यूज़ बने रहने चाहिए, विकास के मार्ग बिल्कुल भी ख़त्म नहीं होने चाहिए और हम सेल्फ सेंटर्ड बिल्कुल नहीं होने चाहिए, सब कुछ साथ लेकर चलना होना चाहिए। गांधी जी का कहना था कि हम अपनी बुनियाद पर कायम रहकर स्वस्थ सांस्कृतिक प्रभाव को अपनाएं। अपनी बुनियाद, हमारी बुनियाद क्या है? जो हमारी संस्कृति है उसके साथ चले। आप बाहर की चीज़ें अपनाना चाहते हैं तो आप अपनाएं, लेकिन अंधा अनुकरण ना करें। उसके बारे में सही गलत क्या है जांच परख करके आप उन चीज़ों को अपनाएं और एक सीमा में बंद कर रहे हैं तो आपकी बुनियाद भी बनी रहेगी और आपकी इच्छाएं भी पूरी होंगी। आपके सांस्कृतिक प्रभाव को अपनाएं। upbhoktavad ki Sanskriti हमारी सामाजिक नींव को हिला रही है और भविष्य के लिए ये बड़ा खतरा बन रही है। ये जो upbhoktavad ki Sanskriti है, ये जो दिखावे में और हमें बहका रही है, अपने जाल में हमें उलझा रही है, इससे क्या हो रहा है, हमारी जो सामाजिक नींव है, हमारी जो सामाजिकता है, वो उसकी नींव हिल रही है और वो हमें उससे कट आउट कर रही है, जो भविष्य के लिए बहुत बड़ा खतरा है। तो upbhoktavad ki Sanskriti एक बहुत अच्छा बड़ा मैसेज है आज के टाइम के लिए। लेखक ने अपनी ये रचना कब लिखी थी और ये आज के टाइम में भी उतना ही यहाँ पर आप देख रहे हैं कितना ज़्यादा इफेक्टिव लग रही है, जैसे लग रहा है ये आज के टाइम को देखकर ही जो है ये चीज़ें लिखी गई हों। बहुत पहले लेखक ने ये चीज़ें ऑब्जर्व कर ली हैं और ये चीज़ें समझ ली हैं कि आगे टाइम में क्या होगा। बिल्कुल exact point one to one point जो है, एक एक पॉइंट जो है फिट बैठ रही है। अगर आप इसको अपने लाइफ में पॉइंट आउट करें, समझें, ऑब्जर्व करें, सब चीज़ें ठीक ठीक बताई गई हैं यहाँ पर। तो ये upbhoktavad ki Sanskriti है जिसे लेखक ने समझाने की कोशिश की। I hope कि आपको यहाँ पर इस पार्ट की जो ये समरी है बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। इसके जरिए जो कॉन्सेप्ट है, लेखक का विचार जो है वो बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। और इसी तरीके से चैनल के साथ बने रहें। आपको चैनल जो है हमेशा वीडियोज़ यहाँ पे अपलोड करता रहता है, जिसमें आपको चैनल के माध्यम से किसी हर एक चैप्टर की लाइन टू लाइन एक्सप्लेनेशन के साथ समरी भी मिलेगी, क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे और इस तरीके के एक चैप्टर से रिलेटेड आपको बहुत सब कुछ डिस्कस यहाँ पर करते हुए आपको नजर आएंगे। बहुत सारा डिस्कशन मिलेगा आपको और बहुत सारा मटेरियल मिलेगा, कंटेंट मिलेगा। पढ़ते रहें, अच्छा समझें, पढ़ें, अपना कंटेंट अच्छा बनाएं और इसी तरीके से चैनल के साथ बने।